प्राइब बंध होने के समय पांच बजे तो अब हम जब तक हम पहुंचे थे तक बंध हो गया तो विजा तो मलब स्थान का ही महत्व है तो इस तान पर हम बैटे हैं पूरा टेर कदम है यहां पर अभी बैटे भी है यह बीटे प्रभुजी महराजी बता रहते है गाईएं को वापस ले जाने की समय जब होता है तब उस समय भगवान यहाँ पर कदम की व्रुक्ष में बैटकर फिर भगवान तेर लगाते हैं तेर लगाना मतलब बुलाना जोर से पुकारना और भगवान हम जैसे पुकारते नहीं बलकि अपना बासुरी को ही बजाते हैं जैसे भगवान अपने बासुरी को बजाने लगते हैं, उस बासुरी के आवाद से ही अपने जितने भी नव लाग गाये हैं, सारा गायों का अपना अपना नाम है, सारे नाम उससे निकलता है, अपने आप निकलता है, और सभी को अपना अपना नाम सुनाए पड़ता है, हर प्रगास भगवान बहुती तोड़ी ही समय में सारा गायों को इकत्रत कर देते हैं माँ आप सोचे कि 9 लाग गाय हमारा देड़ सो गाय है बट इन देड़ सो गायों को इकत्रत करने में हमारे टेर कदम दाम चोट गया गाय गास सरने के लिए नहीं मिला अंदर वाली बट बगवान तो 9 लाग गायों को केबल उनकी बासरी बजाने पर सारे गायों को अपने आप समझ आता था तो हमारे पास तो वैसे बासरी वाला तो नहीं है वहीं साथ सोग्ष प्रूहीं माइक में चला रहे थे बट उनकी बासरी कीस को सुना है ने दिर तो उस प्रकार से भागवान टे लगा को सारे गायों को इकत्रत करते हैं भागवान की गायों को भी अलग-अलग चला के कैटेकरी से उनकी सिर की स्वात प्रकार की होती है उनकी रग किस प्रकार को होता है उनकी स्वभाव की स्वभाव का नाम होता system कमिसाउब से उनकी रंग किसाब से उसकी स्विभाव किसाब से अनेक अनिय क्या जाता है। है ऑ तो केवल घवान की है। और भागवान के साथ कितने और सारे गौल जाया करते थे ह। पिर उन लोग की गाय तो उस प्रकार से कितने असंग की घाय गवा करते थी पर उन असंग घायों को भी भगवान बहुती अच्छा से मैनेजर के फिल लिया आते थे तो exactly जो समय है इसी समय में ही भगवान अपना गायों को बुलाकर फिर अपने नंदगां वापस जा रहे हो मरलब जब गाय उनको भागवान साथ लेकर जब अपने नंदगाम वापस जा रहे होते उस समय गाय चलने के कारण अभी तो सारतार रोड है पर पहले मिट्टी का ही रोड हुआ करती है तो मिट्टी पूरा उड़ जाता है तो उड़ जाने के कारण इतने आप सोचे कि 9 तक डाय जब चलने लगती है तो कितना सारा धूल उड़ता एंडी विपर आस्मान में तोली ही दूल दिखाई देता है इंडि उस दूली को गो धूली कहा जाता है और वैसा जो गो धूली की समय पर जब भगवान चल रहे होते है तो समय सुब से लेकर शान स्यान थब पूरा शरीर पसीना पसीना से लटपत हो गया जब पूरा पसीना हो जाता है ना चिपक ने लगता है कुछ भी उसके उपर लगेगा देन फिर उच्पक जाएगी देन यह सारा धूली जब गायों की हूप की जो धूली उड़ता है देन फिर वह जब भागवान की शरीर पर गिरता है ना वो पूरा का पूरा धूल वो भागवान की शरीर पर चिपक जाता है तब भागवान जो शामले वनके थे वो गोरे वनके दिखने लग जाते हैं और वैसा जो भागवान जो की शामले हैं बट फिर भी गोदूली की गोदूली उनकी शरीर पर चिपक जाने के कारण जो गोरे रंग की दिखाय देता है दिखाय देते हैं वैसे भगवान को ही पांडु रंग कहा जाता है ह। इस पांडु माहराज है न विचा पांडु एक वीमारी है यह सारा जो भी हम लीला भता रहें वह इसी स्तान की है जिस्तान पर अभी हम सभी बैटे हैं लगबग इसी समय पर ही यह सारा लिला हो रही है अभी भी बट हमारी दौरभाग यह है कि हमें दिखता नहीं है हमें दिखता नहीं है बस हमें वो वाल वाल बस जाते भी दिखाई देने हैं कई सारे हमें कोई गाई वाई तो दिखाई ने दी तो इस प्रकार की बहुती अद्बुत महातपून स्तान है इसलिए इसी स्तान को श्रीलरूब को स्वामे ने चाइन किया है अपनी भाजन करने के लिए और वैसा जो इसकौन के इसकौन में जो भी भाक्त जुड़े हैं जो की गौडी वाईश्णों सामप्रदाय का अनुसरन कर रहे हैं तो उन सभी लोग के लिए अस्तान बहुती बहुती महतपून है उनकि ये रूप गोस्वामी का भजन स्तली है और हम सारे गौडी वैश्णों को रूपा अनुगा कहा जाता है रूप गोस्वामी की पद्द चेहनों में चलने वाले इसलिए उन्हें रूपा अ इसी स्तान पर शिलरूप गोस्वामी ने हमारा गौडी वैश्ण सामप्रदाय का एक सबसे महतपून ग्रंद के रूप में जो जाना जाता है जो कि गौडी वैश्ण सिध्धान्त को बिलकुल पर्फिक्ट ढंग से जो प्रदर्शित करता है यह हमारे लिए तो एक लौब पुक की तरह है जो श्रीव पबाज कहते हैं तो हमारे लिए तो कानून है बक्तिरिसाम सिंदू जिसके अनसार हरे गौडी वैश्णों को चलना ही चाहिए यही पद है तो प्रकार कि बक्तिरिसाम सिंदू गरंद की रचना श्रील है रुपगऌ स्वामी ने इसी स्थान पर गिये है इसलिए इसadian बहुती बहुती महत्वापून है पर पर साथी साथ यहाँ पर और भी कुछ और ग्रंदों का गभी रुपगद्धु स्वामी ने रचना किया जैसे ललित माद व विदक्दमादों करके भी उन गरंदों का भी लचना किया, जैसे इन ललित мादों के अंतरगत भागवान श्रीराधा कृष्ण की आंतरंगिक गोपनी लीलाओं का वर्नन होता है, जिसमें रधा कृष्ण एकतरट आते हैं, फिर विदक्दमादों गरंद के अंतरगत भी राधा कृष्ण का ही लीलाओं का वर्नन है बट वहाँ पर राधा कृष्ण की विरह की लीलाओं का वर्नन है वहाँ पर विरह की लीलाओं का वर्नन है और यहाँ पर इकत्रत आने की लीलाओं का वर्नन है वैसा कहा जाता है जिस पेड के नीचे यहाँ पर र प्रूप गोश्वा में उस ग्रंद के अंतर्गत कर रहे थे कि उसके अंतर्गत जो विरह की भावनों को वर्नन की प्रभाव पेड की उपर भी पढ़ने लगा पेड भी ये सारा वर्नन की प्रभाव की कारण फिर उनकी सारे पत्ते वत्ते जढ़ने लगी सारा सोकने लगी और जढ़ने लगी और फिर भाद में जब रूप गोष्ट्वामी वही पर ललित मादव की रचना जब शुरू किये ते जिसके अंदर राधा कृष्ण की इकत्रत आने की लेलाउं को वर्नन होता है तो ये होता है अमारे आचार्यों की रचना की प्रभाव एक तो आचार्यों की रचना की प्रभाव शाती सात व्रंदावन की रुक्षें का भी जो भगवान की लिलाउं के साथ उसकी उनके आधान का दान इस सारह कुछ हम इसी सथान का ही संबन्द में हम मता रहे हैं यहां पर एक और बहुती विसेश लिला गठी थी श्रीला रूप गोश्वामी और सनातन गोश्वामी के संबन्द में एक बार सनातन गोश्वामी विसे रूप गोश्वामी का भाई ही ते सनातन गोश्वामी रूप गोश्वामी से मिलने आते हैं देन फिर रूप गोश्वामे का काफी इच्छा होती है कि सनातन गोश्वामे जैसा महान महान संथ हमारे स्थान पर आये हुए है तो उनकी सेवा हमें किसी न किसी प्रकार से करनी चाहिए मेरी इच्छा है कि उनको खीर खिलाए जाए उन्हें कीर किलाने की इच्छा थी बट क्या करें कीर बनाने का जो भी पदाद वगेरा चाहिए वो सारे कुछ उनके पास था नहीं है तो तोड़ा से विचार कर रहे तो अगर मेरे पास होते तो मैं उन्हें बहुत सुन्दर कीर बना कर मैं सनातन गोश्वामे को किला सकता पर क्या करूं मेरे धौरबा की कि मेरे पास उस प्रकार की सामानिने में कैसे किला पाऊंगा करके रूप गोश्वामी तोड़ा चिंतित है यह बात जब इस प्रकार की चिंता में थे उसी समय एक छोटा सा लाडली जो है वो इसी स्थान पर पहुंच जाती है और रूप ग रूप गोश्वामी से कहती है कि देखो हमारी माने कुछ सामान आपको देने के लिए बेजी है तो यह सामान है आप ले लीजेगा करके देन रूप गोश्वामी का हाथ में रख कर भाग जाती है और फिर रूप गोश्वामी ने कोल कर देखा तो उन्हें दिखाए दी कि सारा खासारा खीर बनाने के जो भी सामान वहीं सामान नहीं तो फिर यह सारा सामान लेकर फिर रूप गोश्वामी जो है बहुत सुंदर कीर बनाते हैं भगवान को भोग लगाते हैं भगवान को सबस्क्राइब करें जैसा सनातन गुस्वामी एक चे मैं डालते हैं तुरेन सनातन गुस्वामी मरले उंके आंकों से आसु आने लगता है उनकी शरीर से पसीना निगलने लगता है उनकी शरीर कांपने लग जाती है वो हशने लगते हैं रोने लगते हैं जम इन पर लोटने लगते हैं और एक समय पर तो मूर्चित होकर गिर पड़ते हैं उस प्रकार के अवस्ता हो गया था सनातन गोस्वामी को केवल एक बार एक एर चकने मातर से तुरन सनातन गोस्वामी कुछ समय के बाद जब भोश में आ जाते हैं तो समय सनातन गोस्वामी जाकर रूप गोस्वामी से पूचते हैं है रूप ये खीर किसने बनाया फिर सनातन गोस्वामी ये तुम मैंने ही तो बनाया क्या हुआ कुछ गड़वड तो नहीं पर सनादुन को समय कहते नहीं इस प्रकार की इतना स्वादेश्ट और इतना अम्रत की तरह ये जो खीर है इस प्रकार की खीर तो में कभी खाये नहीं ये खीर खाते ही हमारी अंदर रश्टसात्विक विकार प्रकाट होने जा रहे हैं प्रकाट हो रही है तो ये किये तो सादान हो इने सकता है तो आप बताइए खीर किसे बनाया क्या है करके तिन फिर रूप को स्वाह मिं सारा कहानी सुनाते देखे मेरी बहुत इच्छा था आपको खीर केलाने की और मेरे पास कोई सामान नहीं था इसलिए में तुछ चिंता कर रहा था उतने ही देर में एक लाडली कुछ सामान लेकर आई पिर कहने लगे कि हमारी मान ने तुम्हें देने के लिए बेजा हुआ है तुम ले लीजे करके फिर मैंने वही सामान लेकर तुम्हें ले कीर बनाकर भगवान को बूग लगा कि तुम्हें किलाया और वही कीर काकर आपके अंदर ये साथ वे क्यार पकट हो रही है देन फिर सेनातन को स्वामी कहते है हे रूप क्या आप यहाँ पर इस्तान पर राधारानी से सेवा लेने के लिए आये हो ये राधारानी को सेवा देने आये हो हरी हरी हरे क्रिष्ण हरूप यहाँ परिस्तान पर आप राधारानी का सेवा करने आये हो ये राधारानी का चार लोग भु कर एपि हरे क्रिश्न तु वहाँ पर सं 어र स्वामी से बात कि नहीं में बाद के राधान इसे वा प्र सवानन के सरह सेवा करें, कि फिरूक्त वहां 유ह प्रव Works प्रॉस्वामी बहुत आस्र चेनके बात कर फूश्यूटत्य। मैंने क्या ऐसा कर दिया कि रहा रहा दान से में कहा से वालिया तब ही हमारे स्पीकर सुनाए दे रहे हैं नहीं आ रहे हैं इस स्पीकर में वाल्यूम बढ़ाने के कोई इंतिजाम नहीं है हम तुड़ जोर से बोलेंगे सुनो तुड़ा और पास में आज़े हैं ध्यान से सुनेंगे आप लोग आपस में बात नहीं करेंगे तो सुनाए देगा पुर्ण रूप गोश्वामी से स्थनातन गोश्वामी कहते हैं जो लाडली तुम्हे सामान देने आई है न वो तो कोई और नहीं वो तो स्रीमत राधरानी है स्वयम श्रीमत राधरानी ही स्वयम आई है तुम्हे तुम्हारी इच्छा को पूरा करने के लिए इसलिए जब शुद्ध बक्त किसी प्रकार की इच्छा करने लगते हैं देन फिर भागवान और श्रीमत राधरानी स्वयम इन इच्छाओं को पूरा करने के लिए खुद आने ल लेका पूर्णत श्रीम्त राध़ानिय स्वयं इसी स्तान पर की थी त्यासलिए ऐ बहुती-बहुती महात्रपून स्तान है हम सभी के लिए निए पूर्ण के लिए यह स्तान पर रूब गुष्वमी का सिनातन गुष्व kanaori का सेवा करने की और इच्छा इसी स्तान पर पूरा हुए है और फिर शाती साथ भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं के संबंद में एक और अद्बुत लीला इसी स्थान से संबंदत है वैसा नंदगाओं यहाँ पर है और बरसान उस तरफ है लग बस साथ किलोमेटर की दूरी है जब घ्वान गोक्ल में रहा करते थे जन स्रीमति राधाराणी रावल में रहा करती थी जब गोकल में भगवान थे तब श्रीमतिरादाराणी रावल में थी पहले गोकुल में फिर उसके उपरा नंद गाह और इसी प्रकाश स्रीमतिर आधरानी भी पहले रावल में रही फिर बरसाना फिर जावट तो इस प्रकाश इन तीन स्थानों में रही भगवान यहाँ पर व्रज मंडल के अंदर गत मत्रा जाने के पूर यहाँ पर लगबग साड़े 11 साल रहे थे हर एक स्थान पर लगबग 3 साल 9 मेनिं तख रहा करते थे भगवान जैसे गोकुल के अदर बढ़ान की वाचल निलकाश aoda अ करते थे इसले भगवान जयादा तर यह शैदा और नन्द बाबाक के साती रहा करते थे जब भगवान गोकुल से बृंदावन आये तब मीक बंद हो गया जब भगवान गोकुल से जब वरिंदावन पहुंचे थे तब स्री vendmillion कहा पहुंची जो फूराइन पहुंच गई पहुंसान पहुंच गे भगवान की गोपाश्ट में के दिन उनका प्रमोशन होता है गाई वगरे चराने लगते हैं पहले बचड़े चराने देती थी अभी गाई वाई चराने लगे था भगवान फिर गाई चराने की नाम से भगवान जाकर फिर अपने गवाल साकाउन के साथ अनेक अनेक प्रिका और फिर उसको परान जब धगवान नन्दगा reign पहुंग जाते हैं तब नन्दगामें भागवान की किоды's Ouais शूरू हो जाती है और कशयर लीलाव में भागवान गोप्यों के साथ ज्यादा समयिसे गोपियों के लीला प्रदान थी वैसा गवाल सकाओं के साथ भागवान केला करते थे बट यही मुझा डूंड ते ते कब में चोड़कर भागूं जब भी उन्हें मोका मिल जाता था गवाल सकाओं को चोड़कर भागने की तरह तुरंब भाग जाते थे बिल्कुल तो हर समय यही नाटक ही चलता गर पे भी नाटक एश्वद में रोज आती थी उन्हें सुलाने उनकी बाकी गवाल सकाओं जब सुलाने के प्रयास करते थे भागवान सोते नहीं थे तिन एश्वद में दूद लेकर आती थी भागवान को सुलाने थे फिर दूद पिलाते बट भगवान जोटा सोना करते थे पर इसलिए फिर सोने के नाटक करते थे नाटक तो जब कोई विक्ति नाटक करता है सोने की उन्हें जगाई नहीं जा सकता है उन्हें जगाई नहीं जा सकता है जो असलियत में सोया है उन्हें जगाई जा सकता है बट नाटक जो कर रहे उन्हें जगाई नहीं जा सकता है इसलिए ऐसा जब अदस्त नीन में चले जाते थे ये शोदे में लगता थी कि तो असलियत में सो ही गया जब ऐसा लगता तो दिन ये शोद में चले जाती थी और जैसा ये शोद में चले जाती थी उस समय पंका हुआ करती थी पंका जैसा बरसान मैना जो गर्ब ग्रह के अंदर के पंका होता है उस पंका ऐसा होता है कि वो बाहर से कीचना होता है जैसा बाहर से कीचेंगे वो प्रकार के पंख कश करें तो तो भी कमरे में और को भी कमरें प्रेशिव कमरे में रही वह रहां चेंसे कृष्ण किड़ी किसे निकल जाते थे वह दिरादरी कि समय फिर वंसी वट पर पर पिर जाकर वहां पर अपना महाराज संपन किया करते थे तुछ प्रकार से भगवान वहां पर भी जब नंद गाँ में थे इस प्रकार के अद्बुत कईशोर लीलाये गोपियों के संग में संपन किया करते थे एंड वेसा जब भगवान और राधारानी को जब हर दिन ही कई न कई मिलना होता है हर दिन कई न कई मिलना होता है बट लोगं को पता नहीं कहा पन ले तो ये दोनों कहा मिलना है वो चान निस्चे करने के लिए लगबग इसी स्थान पर हर दिन राधा और क्रिश्ण एक दूसरे के सामने आया करते थे राधा और ये बट दोनों ऐसा जाते थे कि एस दोनों एक और को जानते ही नहीं है ताकि किसी को किसी प्रकार के अनुमानी ना आये तुछ प्रकार से एक दूसरे मालब अन्जान रूप से ही दोना सामने से निकल जाते थे पर निकलते निकलते वो लोग मतलब एक तना प्रकार की संकेत नामक गाउं भी यही पर इसी पर पास में ही है यहां से आप आगे जाएंगे ना जैसा पीछे बरसाना यहां पर नंदगाउं है फिर तोड़ा सा आगे जाएंगे यहाँ पर जावट है जावट जावट जानते हैं सभी लोग जावट श्रीमति राधरानी का शशुराल है बहुत जादा दूर नहीं है पास में यह बढ़ हम नहीं जाएंगे और वहाँ पर राधरानी का जो sister-in-law and mother-in-law मतलब जटिला कुटिला sister-in-law क्या कहेंगे नननत सास और नननत सास और नननत के साथ और जो श्रीमति राधरानी का जो पती है अभिमन्यू जो कि अभिमन्यू भी भी भागवान स्री कृष्ण का जो चाया है चाय मतले हमारा चाया होता है न शैडो उसी प्रकारिसे भागवान की स्री कृष्ण का जो चाया है चाया का ही अवतार है अभिमन्यू जिसने जिन के साथ श्रीमत्यादाःने के शादि होती है एंड ये अर्विमान्यों के साथ जटिला कुटिला के साथ वहाँ पर बहुत सुन्द़र मंदिर है वहाँ पर दशन करने के लिए जावट में ये स्थान भी है और वेसा भी यात्रा का भी लास्ट अंतिम समई ही है बस एक दो तीन शब्द आखर में कहकर हम समाप्त करेंगे वैसे आप में से कितने लोग कितने लोग का अच्छा लगा यात्रा व्रिंदावन अच्छा लगा हमेशा व्रिंदावन पे रहना चाहते हो अब सुनो आप क्या करेंग तो व्रिंदावन में हमेशा प्रहबगा मतारो ए mucha END मम् व्रण्दावनम व्रण्दावन में मृंदामéraश कर दीट या व्रिंदावन यूड है उसे रिंदावन कहा जाता है और वैसा रिंदावन में रहने की स्वभाग्य फिर कौन देगा जिनका स्थान है व्रंदा देवी देगी बट व्रंदा देवी साथि साथ भागवान श्री कृष्ण का गोपी सकी भी है तुलसी मंजरी भी है व्रंदा गोपी जैसे भागवद्दा में व्रंदा गोपी के रूप में व्रंदा देवी रहती है और वही जो व्रंदा गोपी है इस धरातल पर तुलसी के रूप में तुलसी महरानी के रूप में प्रकट होती है व्रंदा गोपी और यह जो गोपी है फिर किसी और को भी भ भगवान के पास में भी नहीं जाने देगी, तो व्रिंदावन में रहने का मतलब भगवान के बिलकुल निकट में रहना, भगवान के निकट में फिर वही विक्ति जा पाएगा, जिने व्रिंदा देवी अनुमती देगी, व्रिंदा देवी तब ही अनुमती देने वाली है, जब हम योग्य बनेंगे फिर हम अपने योग्यता कैसे बढ़ाए जाए योग्यता बढ़ाने के लिए हरी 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 ओने चलो बईया व्रिंदा देवी ही अनुमती देती है वैसा व्रिंदा देवी अनुमती देने के लिए हमें अपने आपको योग्य बनाना होगा योग्य बनाने के लिए अभी पताएंगे उसके लिए ही हमें भागवान की सेवा करने की तरीका ये ढंग हमें सीखनी चाहिए और वही हमें भक्ति के अंदरगत सिखाए जाता है श्रवनम, कीतनम, विश्नुस्मरणम, पादसेवन, मच्चनम, वंदनम, दास्यम, सक्यम, आत्मन, वेदनम ये जो नवविदा भक्ति के द्वारा हमें प्रसिक्षन दिया जा रहे हैं जिससे हम भगवान के संग में रहे सके इसलिए जो मुक्ति के विशे में आप लोगोंने सुना होगा जो पांच प्रकार की मुक्ति होता है उस पांच प्रकार की मुक्ति में एक प्रकार की मुक्ति ये भी है सा लोक्या ये भगवान जिस लोक में है उसी लोक में भगवान के साथ रहना और ये सा निदि भी है जा भगवान की पार्षद बनकर भगवान के साथ में रहना व्रिंदावन में रहने का एक दूसरा अर्थ भी है जैसा पंचांग बक्ति के अंदर तो मतुरावास एक महत्पून अंग है जो 64 अंगों बक्ति में पंचांग बक्ति प्रदाने पंचांग बक्ति में मतुरावास एक अंग है मतुरावास ऐसा नहीं कि जो डिल्ली में बैटा हुए है वो बक्ति नहीं कर सकता वो मतुराव में नहीं रह सकता बलकि श्रील पुर्भा जी अक्सर कहा करते थे व्रिंदा व्रिंदावन का मतलब है चेतना अगर आप व्रिंदावन में रहकर नौइडा के विशे में सोच रहे हैं दिन आप कहा पर है अब अगर व्रिंदावन में आकर भी आप सोच रहें कि हमारा ओफिस में कल बॉस पूछेगा तो इतकाम तो हुआ नहीं पता ने डांट तो देग प्राधना करेंगी आप रूप गोस्वामिक सामने आके रूप गोस्वामिक हमारा बास बास को बदल दीजेगा तब ही आप कहा पर है फिर नौइडा में अगर मैं नौइडा में रहे कर में व्रिंदावन के विशे में सोचूं अच्छा अभी के समय पर पतान भगवान अ तो गाई चरान निकल गए होंगे और भगवान अपने व्राद सकाओं के साथ जा रहे होंगे पताने आज कौन सा बस्तर भगवान ने पहना है एंड किस प्रकार से भगवान भी बासरी बजा रहे हैं गवाल बाल आपस में कौन सी कता का चच्चा कर रहे होंगे और भगवान को आज कि लाने के लिए सारे गवाल बाल कौन सा कौन सा भगवान लाए होंगे भगवान जो है नंगे पैर चल रहे हैं पर नंगे पैर चलने क कारण पता ने कौन सा पत्तर भगवान को चुब रहा है कौन सा काटे चुब रहा है तू इस प्रकार से भगवान के विश्य में सोच रहे हैं वहाँ पर बैठ कर भी तिन आप कहा पर हो इसले व्रंदावन केवल एक स्थान ही नहीं है बलकि हमारा छेतना की स्थिति है इस स्थिति में आप अपने आपको हमेशा के लिए रख सकते हो जिस स्थिति में आप हमेशा भगवान के विश्य में चिंतन कर सकते हो जब आप अपने आपको हमेशा भगतों के संगती में रखेंगे इसलिए भक्तों का संगती और मतुरावास इस दोनों बिलकुल अभिन है अगर आप भक्तों का संगती में हैं तो इसका मतलब आप मतुरा में ही है उनकी भक्त जब मिलते हैं वो तो भगवान का ही तो चच्चा करते हैं भगवान के विशे में सोचने में हमें सहायता देते है तो उसी प्रकार के बाते करते हैं तो उसकी वजह से हम हमारी चिंतन जो है भगवान पर चले जाती है तो उस प्रकार से हम व्रणावन में नहीं होते हैं उसलिए भक्तों के साथ रहने पर आप रहने का ही बराबर है इसलिए हम इसलिए श्रील प्रभबाज ने इसकौन मंदरों को बनाया इन इसकौन मंदरों को बनाने का मूल उद्देश ही होता है ताकि अन्य साधारन लोगों को भक्तों का शंगती लेने का एक सू अवसर प्रदान करने का जिस उद्देश को लेकर शीलब प्रभपाज ने इसकौं के मंदिरों के खड़ा किया है इसलिब शीलब प्रभपाज इसकौं के मंदिरों कहा करते थे these are embassies of the spiritual world आध्यात्मिक सुरुष्टी का embassy है या उसके extension है उसी का विस्तार है मतलब ब्रिंदावन का ही विस्तार है इसकौन मंदिर जो जो काम ब्रिंदावन में होता है वही काम वहाँ पर भी होता है यहाँ पर क्या होता है कितन होता है वहाँ पर कितन होता है यहाँ पर रादा कृष्ण के सेवा होता है वहाँ पर भी रादा कृष्ण के सेवा होता है यहां पर वक्त होते हैं यहां पर प्रशाद मिलता है यहां पर भी प्रशाद मिलता है तो फिर और चाहिए तीसलिए वो ऊसमें संग मंगते भी मांगते विली सुना रोट खिला भी रहें तो फिर भी नहां आते लोग पता नहीं क्या है स्थिश्ली हम आप से सबम हो आप सभी लोग आईये मंदिर उस प्रकार से बक्तों का संगती लीजिए खता सुनिए प्रशाद लीजिए किर्टन करिए नाचे गाईये समय बिताईये मंदिर में हमारे लिए ही बनाई गये नहीं तो यतना बड़ा-बड़ा बिल्डिंग बनाने करें जोती क्या है हमारे ल तो इस प्रकार से बक्तों का संगती लीजिए और अनिक प्रकार की ऑनलाइन सुविदाय भी आप लोग उपलप्त है ऑनलाइन क्लासेस वगरे भी चल रहे हैं तो उनक्लासेस में भी आप आई उसके अंदरगत भी जुड़िए इतने सारे फैसलिटी आपको दिया जा रहे है जुड़ने का दिने सारा फाइदा उठाते हुए आप लोग अच्छा से जुड़ियेगा एंड यही पर हम अपने वजन समात करेंगे अभी हम दामध राश्ट कम गाएंगे और दामद राश्रुम गाएंगे और उसके साथ हम यहाँ पर यात्रा समात करेंगे आप सभी विर्णावन चले जाएंगे और हम यहाँ रह जाएंगे ठीक है?